हेलो फ्रेंड्स दिस इस मामित जैन असिस्टेंट प्रॉफेसर कम एड्वोकेट टाइगे फर आइक्वी जो आपकर हमाना चैनल है इसमें आप सब कर स्वालत है देखिए जैसा कि आप सबको पता है कि हमारी एक विकेंसी आ चुकी है और उस कड़ी में आज आपके सामने में आएए तौपिक लेके आया हूं जो से आपिसी में डारेट्रेट ओफ प्रोजीक्यूशन यानि की अभ्यजन इंदर शादिय की बात करते हैं तो चले स्टार्ट करते हैं कि डारेट्रेट ओफ प्रोज्शन या अभ्योजन निदर शादिय है जो हमें क्ष्टिन 25A में देख सकते हैं कि यह सक्षन है 25 और 25 को जदी हम ऐसे लिखे हैं और बीच में दो जीरो जोड़ दें तो यह कौन सा यह राता है 2005 यानि कि यह CRPC Amendment Act यानि कि दंप्रिया संशोदन अधिनियम 25 और 25 और पहली बार CRPC में इंट्रोड्यूस किया गया था और देखें यह जो टॉपिक है यह आपके प्रियर्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है इस बाद को जोड़ा फोकस करेंगे देखें पहली बात तो यह है कि ए इसे स्थापित कर सकती है इसका मदलब है यह इसकी इस रिपावर है कि यह हमारी को स्टेट गौर्ण्मेंट इस रिपाट्मेंट को यह स्टापिश करना चाहते हैं तो करें मरना यह की मैंडेटरी प्रोविजन नहीं है तो यहां पर यह लिखा हुए कि स्टेट गौर्ण्मेंट में इस्टाबिश है में इस्टाबिश और डारेक्टरेट ऑफ प्रोजीक्यूशन अब यह बाता मिसल में आती है कि हमारी राज्य सरकार एक अभ्योजन निदेशाले स्थाप और यह कितने होते हैं यहां पर सिर्फ एक होते हैं और जो इस डिपार्टमेंट के हैट कलाते हैं और उसके बाद लिखाए एंड एस मैंडेटरी डारेक्टर्स को हम गोलते हैं और यह जंग ओपने देशाले तो यह क्या रहा है कि यह एक अभ्योजन निदेशक और इतने अभ्योजन उपने देशकों से मिलके बनेगा जितना कि राजसका को ठीक लगे एक बाद फिर दूसरी बाद करते हैं तो यहां पर हम यह दिखेंगे कि उनके मेंबर्स हैं यानिकी डायेक्टर और डायेक्टर्स हैं इनकी क्वालिफिकेशन के हैं और यह आपकी एपियल जाम के लिए एक इंपरन्ट टॉपिक है इस बाद को आपको ध्यानक ना होगा कि कि जो उनकी क्वालिफिकेशन है वो बताई हुई है कि क्रम से कम 10 साल तक यह एड़ोकेट के लूप में प्रैक्टिस कर चुके हो और दूसरी बाद यानि कि यह दूसरी बाद भी मेंडरेट्री होगी यह क्वालिफिकेशन तो होनी ही चाहिए और दूसरी बाद जब भी ऐ ऐसा अपॉइंटमेंट किया जाएगा तो जो चीफ जस्टिस होंगे उनकी कंसेंट से ही ऐसा अपॉइंटमेंट किया जाएगा और यह आपके प्याज़न के लिए इसके बाद आपको यह ध्यान एक्वाज क्लॉस तरी है वो यह कहता है दा है शेल्फ फंक्शन अंडर दा एड्मिस्टेटिव कंट्रोल ऑफ दा है ऑफ दा हों डिपार्टमेंट इन इन दे स्टे यह बहुत इंपॉर्ट बास है पहले तो आप यह बास समझे कि हां पर कारा है है तो पहले इस बाद को समझेगा कि यहां पर एक डारेक्टर ऑफ कॉजिक्यूशन होते हैं और कुछ एक अबियोचन अब्स देशक विंपार्टमेंट के हां और यह बात आपको थ्यान अपना है कि या जो है वो किसके एंडरने kाम कर रहे हैं उस उस concerned state में जो ग्रह विभाग होगा यानकी home department होगा उनकी जो head होगे उनकी administrative control यानकी प्रशाशनिक नियंतर में काले करेंगे और यह आप अभी लिख लिए यह pre-exam के लिए है most important और चौत्या जो clause देखें को मिलता है 25 एके clause 4 की बात करें तो उसमें पताया हुआ है कि जितने भी डायेक्टर्स ऑफ डायेक्टर्स ऑफ प्रॉजिक्यूशन है यानि कि जो अभीजन उप निदेशक हैं यह किसके subordination में काम करेंगे किसके अधिनस्ता में काम करेंगे तो ज इस बात को आप समझेंगे clause 5 की बात कर रहे हैं कि इस बात को फोकस करेंगे देखें मैंने पहले एक वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि कौन-कौन से पाब्लिक पॉजिक्यूटर होते हैं तो जरह इस बात को दिहां रखेंगे कि हमारे पास होते हैं लुक अब्यू जिने बोलता है अतिक लोक अभियूजश और एक होते हैं हमारे स्पेशल यानि कि विशेश पाब्लिक प्राजीक्यूटर अंब धेखें मैंने क्लाश वीडियो में आपको यह समझाया था कि जो लोक अभियुचक होते हैं आपल लोक अभियूज़वींश विशेश होते है यह कहां त्रांफर function करते हैं तो यह high court में भी कर सकते हैं और court of session में भी होते हैं यानिकि session यानले में भी होते हैं एक बात और ज़रे इस बात को वड़ा focus करेंगे एक होते हैं Assistant Public Prosecutor यानिकि साहिप लोग अभ्योज़क और UP में हमेरे क्या बोलते हैं EPU हम जहां देते हैं आप जड़ा इसमें जिस जितने भी पब्रिक प्रोजीक्यूटर जिने हम सरकारी वग्तिल भी कह सकते हैं तो इनके ऊपर कोई ऐसी authority होनी चाहिए जो इने सब्सक्राइब करें और इसे लिए हमने 2005 में एक नया क्लॉस 35A जोड़ा था और उसमें हमने एक डिपार्टमेंट डिरेक्टरेट और प्रोजीक्यूशन को इंटोड्यूस किया था और अब ध्यांदेंगे हमने क्यों इनके ऊपर कोई ऐसी बॉड़ी या ऑथरिटी लाइ सब्सक्राइब की विशिश लोग अभी हो जग जब यह हाई कोट में अपने फंक्शन्स कर रहे हैं तो इनके ऊपर एक हैट बनाया है और वह हैट कौन है डायक्टर ओफ प्रोजीक्यूशन जानी की अभ्योजन निदेशा लेकिन वो तब जब यह तीनों केवल हाई कोट म अभ्योजक और साथ ही साथ साहट लोग अभ्योजक जब यह डिस्ट्रिक लेवल पे कारे कर रहे हैं तो यहां पर इनके जो हैड होंगे वो कौन होंगे डैप्यूटी डारेक्टर आफ प्रोजीक्यूशन यानि की अभ्योजन उपनिदेशा यानि की जब कोई भी पब्रि और साथी साथ मही स्टेट कोट में कौन होते हैं सायक लोग अभ्योजक जब यह अपने फंक्शन कर रहे हैं तो यह इनके दिन काम करेंगे अभ्योजन उपनिदेशा को करें और उसके बाद एक प्रोविजन जो आपकी इपिकले इंपॉर्टेंट है वो क्लॉस है एड और के लीगल अड्वैजर होते हैं यही काम तो पप्रिक पर जी कीटर और यही काम महादीवगता का है जो आडिकल 165 पर मेंचन है तो क्या क्या ये मान लिया जाए कि जो provisions पादिक आप्लाइब हो रहे हैं 25A के क्या वही provisions महादी वक्ता या advocate general पर भी लागू हो तो ये बात इसे clarify करता है हमारे 25A का clause 1 जिसमें सीधे सीधे ये बात कह दी गई है कि 25A यानि कि इसके कोई भी provision advocate general पर अप्लाइब नहीं होगा इन पर तो अप्लाइब होगा लेकि महादी वक्ता पर अप्लाइब नहीं होगा तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके बड़े काम आएगा हो और इस पर हमारे प्री एजाम के लिए कुछ कुश्चन बन सकते हैं आप से फिर नेस फीडियो पर मुलाकात होगी हो और यदि आपको ये वीडियो पसंद आईए तो आप टार्गेट फ़र आईट्यू में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने कमेंट हमें दे सकते हैं थैं